तो आइए शुरू करते हैं आज की किताब द hundred dollar startup से, जिसे लिखा है क्रिस गिलेबू ने। तो सबसे पहली बात ये कि मुझे ये किताब क्यों पढ़नी चाहिए? सोचिए कि आप एक ऐसी लाइफ जी रहे हैं जहाँ आप जो मनाए वो करें, जो आपको पसंद हो वो करें, और उसके लिए आपको पे भी किया जा रहा है। जरा इमेजिन कीजिए कि आपको किताबों से प्यार है और आप किसी बुक पर काम कर रहे हैं या फिर उस प्रोजेक्ट पर जिस पर आप हमेशा से काम करना चाहते थे। दूसरों के लिए काम करने और उन्हें खूब सारा प्रॉफिट देने के बजाय आप अपने लिए, अपने प्रॉफिट के लिए काम कर रहे हैं। कैसा लगता है सुनकर? परफेक्ट ना? अगर आप भी ऐसा ही कुछ सोचते हैं तो ये किताब बिल्कुल आप ही के लिए लिखी गई है। हालाँकि इस किताब में आपको ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं मिलने वाला है जो आपको फटाफट पैसा कमाने का बहुत इजी तरीका बताए, क्योंकि ऐसा कोई तरीका होता ही नहीं है। और आप भी अगर ऐसा कोई तरीका ढूंढ रहे हैं तो प्लीज़ ये किताब बिल्कुल मत पढ़िएगा। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि वाकई में शॉर्टकट तो नहीं होता है, लेकिन हाँ क्या तरीका होता है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में है कि भाई मेरे पास तो कोई स्किल ही नहीं है, मतलब मैं भला पैसे कैसे कमा सकता हूँ? वेल, सच कहूँ तो कमा भी नहीं सकते, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी स्किल नहीं है तो आप लाइफ में कभी पैसा नहीं कमा पाएँगे। लेकिन बात यह है कि आप कमा लेते हैं, बल्कि हर कोई कमाता है, क्योंकि हर कोई इस दुनिया में किसी न किसी हुनर के साथ ज़रूर पैदा हुआ है। लेकिन आपकी प्रॉब्लम ना इतनी सी है कि आपको ये पता ही नहीं है। इसीलिए यहाँ पर ये आपको बताते हैं कि कैसे इसे ढूंढा जाए। तो एक दिन होता ऐसा ही कि माइकल ना सूट पहन करके तैयार होकर ऑफ़िस के लिए निकले। जब पूरा दिन रोज की तरह नॉर्मल गुजर गया तो इवनिंग में उसके बॉस ने ना उसे अपने ऑफ़िस में बुलाया। उसने माइकल को कहा कि इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से उसे काम से हटाया जा रहा है। अब माइकल ये सुनकर के शॉक्ड रह गया। वो एकदम होपलेस हो गया। वो कैसे अपनी वाइफ और बच्चों को बताएगा कि उसकी जॉब नहीं रही। कुछ टाइम के बाद माइकल उस शौक से बाहर निकला और उसने एक नई नौकरी ढूंढनी शुरू कर दी। हालाँकि वो एक स्किल्ड पर्सन था, लेकिन उसके जैसे बाकी और भी थे, उसे कोई भी ढंग की जॉब नहीं मिल रही थी। तो एक दिन उसके एक फ्रेंड ने, जिसका फर्नीचर का स्टोर था, उसने उससे कहा कि उसके पास कुछ बेकार मैट्रेसेस पड़े हुए हैं जिनका कोई यूज़ नहीं है। तो उसने माइकल को ऑफ़र दिया कि वो ये मैट्रेसेस उससे खरीद ले और उन्हें बेच दे। हो सकता है कि ऐसा करने से शायद पैसे की कमाई हो जाए। तो माइकल ने डिसाइड किया कि चलो ठीक है, वो ये रिस्क लेगा। लेकिन सबसे पहले ना उसे एक जगह की ज़रूरत थी जहाँ वो मैट्रेसेस को रख सके। तो उसने रेंट पर एक जगह ली और अपना बिज़नेस शुरू कर दिया। शुरू के टाइम में तो बिज़नेस काफ़ी अच्छा चला, लेकिन फिर उसे प्रॉब्लम आने लगी, क्योंकि क्लाइंट्स जब उससे पूछते कि भाई उन्हें किस टाइप का मैट्रेसेस खरीदना चाहिए, तो वो कुछ जवाब ही नहीं दे पाता था, क्योंकि उसके पास कोई नॉलेज नहीं थी कि वो किस टाइप के मैट्रेसेस को बेच रहा है। तो अब उसने डिसाइड किया कि पहले वो इस बारे में सब कुछ सीखेगा। उसने एक बिज़नेस प्लान भी बनाया कि वो एक ऐसा स्टोर खोलेगा जहाँ बाइसिकल से मैट्रेसेस की डिलीवरी की जाएगी और जो कस्टमर अपनी बाइसिकल साथ लाएँगे, उन्हें फ्री डिलीवरी दी जाएगी। ये मार्केटिंग का अच्छा तरीका था। उसे यूट्यूब वीडियो से कई सारे कस्टमर मिले, जो कि बाइसिकल से मैट्रेसेस ले जाते हुए अपने वीडियोस बनाते थे। और इस तरीके से उसका बिज़नेस चल पड़ा, जो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात थी। इसे माइक्रो बिज़नेस बोलते हैं, जिसमें ऑलमोस्ट कोई भी स्टार्टअप कॉस्ट नहीं लगती और मोस्ट ऑफ़ टाइम इसमें सक्सेस की गारंटी मिलती ही मिलती है। तो आगे हम जानते हैं कि थ्री इंपॉर्टेंट लेसन जो आप इस किताब के बारे में लर्न करेंगे। सबसे पहला है कन्वर्जन्स इसका सिंपली मतलब ये है कि ये ज़रूरी नहीं कि अगर आप अपने पैशन को फॉलो करें तो आपको सक्सेस मिलेगी या कोई आपके प्रोडक्ट्स को खरीदेगा ही खरीदेगा। एज अ बिजनेसमैन आप सक्सेसफुल तभी होंगे जब आप अपनी उस हॉबी या पैशन पर काम करते हैं जो बाकी लोगों को पसंद है या फिर यूँ कहे कि जिस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड है। इसीलिए सिर्फ़ गधों की तरह अपने पैशन पर ही काम ना कीजिए, बल्कि ये भी देख लीजिए कि क्या मार्केट आपको आपके पैशन के लिए पे भी करेगी या नहीं। इस बात पर ज़रूर ध्यान देना। दूसरा है स्किल ट्रांसफॉर्मेशन। किसी भी पर्टिकुलर बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपके पास कोई खास स्किल हो, ये ज़रूरी नहीं। अगर आपके पास कोई रिलेटेड स्किल है तो भी आपका काम चल जाएगा। अब जैसे कि टीचर्स टीचिंग में माहिर होते हैं, लेकिन उनकी कम्युनिकेशन भी बहुत बढ़िया होती है। वो किसी भी सर्कमस्टेंसेस में अडॉप्ट हो सकते हैं और साथ ही वो डिफरेंट इंटरेस्ट वाले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कोऑर्डिनेट और ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। तो आप ये रियलाइज़ करें कि आप में एक से ज़्यादा स्किल्स है। केयरफुली सोच करके देखे, थोड़ा फोकस करके कि ऐसी कौन सी स्किल्स है आपके पास जिसे आप दूसरी स्किल्स में ट्रांसफॉर्म कर सके, ताकि उस स्पेसिफिक स्किल से आप अपना माइक्रो बिज़नेस शुरू कर पाए। तो आप सोचिए इस बारे में, तब तक हम जानते हैं थर्ड लेसन के बारे में, जो है द मैजिक फॉर्मूला. हम दो प्रीवियस लेसन को यूज़ करके एक इक्वेशन बना सकते हैं, एक ऐसा फॉर्मूला जो कि आपको सक्सेस दिलाएगा। पैशन या skill plus usefulness is equal to success. जी हाँ, हैप्पीनेस को बॉक्स में बंद करके बेचने का तरीका। इमेजिन कीजिए कि आप एक रेस्टोरेंट में हैं और आपने एक प्लेट सालमन ऑर्डर की। तभी शेफ आपके पास आकर बोलता है कि सालमन बनाना थोड़ा ट्रिकी है, क्या आपने कभी इसे बनाया है? इससे पहले कि आप कुछ कहे, शेफ फिर से आकर बोलता है, मैं जाकर के ऑयल गर्म करता हूँ, तब तक तुम जाकर के हाथ धोकर आओ और मुझे किचन में मिलो। अब ये बात कितनी वियर्ड लगती है ना, शायद ही आपके साथ कभी ना हुआ होगा। और होगा भी कैसे? कौन शेफ भला आपसे आपका ही खाना प्रिपेयर करने के लिए बोलता है? जब आप पैसे खर्च करके रेस्टोरेंट में खाना खाने जा रहे हैं और खाना भी खुद ही बनाना पड़े, तो इससे अच्छा आप घर पर बैठ करके ही ना खाना खा ले। आप इसीलिए रेस्टोरेंट में जाते हैं क्योंकि आप सर्विस और एटमॉस्फेयर के पैसे दे रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि इन सबका भला माइक्रो बिज़नेस से क्या लेना देना है?
मैं आपको बताती हूँ कि ज़्यादातर ओनर्स कस्टमर से एक्सेप्ट करते हैं कि वो अपना खाना खुद तैयार करे। उन्हें लगता है कि कस्टमर को ये पसंद है। वो इस कहावत में विश्वास करते हैं कि आदमी को एक फ़िश दो तो वो उसे एक दिन में खाएगा, लेकिन उसे फिशिंग सिखाओ तो वो लाइफ टाइम फ़िश खाता रहेगा। लेकिन बात यह है कि ज़्यादातर कस्टमर्स फिशिंग सीखना ही नहीं चाहते। हमें तो अपनी फ़िश प्लेट में ही परोसी हुई होनी चाहिए। तो चलिए इसी के साथ अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिर ये माइक्रो बिज़नेस का आइडिया आता कहाँ से है। तो इसके लिए ना सबसे पहले है मार्केट में इनएफिशिएंसी। जी हाँ, जब कोई सर्टेन प्रोडक्ट अपनी एफिशिएंसी को लूज करता है तो उसकी जगह कोई नया प्रोडक्ट रिप्लेसमेंट के लिए आ जाता है। तो फिर वो नया प्रोडक्ट आप क्यों नहीं बन सकते? सोचिए इस बारे में। दूसरा है न्यू टेक्नोलॉजी। स्मार्टफ़ोन जब नए नए आए थे तो पूरी मार्केट ही चेंज हो गई थी। ऐप डेवलपर्स जैसी कई सारी नई नौकरियाँ भी निकली। तो मार्केट में उन लोगों की बड़ी डिमांड थी जिनके पास ये स्किल थी। दूसरी और न्यूज़पेपर का आइडिया भी काफ़ी ब्लूम हुआ क्योंकि हर चीज़ इलेक्ट्रॉनिक हो जाए, ये बात कुछ लोगों को हजम नहीं हो रही थी। और आगे है अ स्लाइड प्रोजेक्ट, यानी कि नंबर थर्ड पर। खुद को एक माइक्रो बिज़नेस तक लिमिट ना रखे। इनफैक्ट जब आप देखेंगे कि आपका बिज़नेस बढ़िया चल रहा है तो आप इनकम बढ़ाने के लिए दूसरे साइड प्रोजेक्ट्स के बारे में सोचेंगे। और आगे नंबर चार पर है but I still want to make money doing what I love what should I do ये मुश्किल नहीं है हार्ड नहीं है। इनफैक्ट उस काम को करने से कई ज़्यादा इजी है जो आप नहीं करना चाहते। हालाँकि ऐसा करने के लिए आपको अपना फेवरेट काम लोगों की नीड या ज़रूरत से कनेक्ट करना पड़ेगा। ऑथर का एक दोस्त था जो कि एक साइड बिज़नेस चलाता था और ये काम कुछ ऐसा था जो कि उसे करना पसंद था। लेकिन उसकी स्टोरी सुनाने से पहले मैं आपको कुछ एक्सप्लेन करना चाहूँगी। अक्सर लोग जब फ़र्स्ट टाइम किसी एयरलाइन से ट्रैवल करते हैं तो एयरलाइंस वाले उन्हें फ्लायर माइल्स ऑफ़र करते हैं, जो कि बेसिकली एक सर्टेन अमाउंट ऑफ़ माइल्स होता है, जो आप तब अर्न कर सकते हैं जब आप सेम उसी एयरलाइंस से दोबारा ट्रैवल करते हैं। और कुछ फ्लाइट्स के बाद ही आपके इतने माइल्स बन जाते हैं कि आपको फिर से एक फ़्लाइट फ्री मिल जाती है। अब चलो अपनी स्टोरी पे वापस चलते हैं। गैरी ने ये फ्लायर माइल्स अपने बेनिफिट में यूज़ किए। कई बार लोग ये माइल्स अर्न कर लेते हैं, लेकिन उनके पास ये जानने का टाइम नहीं होता कि इन माइल्स को यूज़ कैसे किया जाए। उन्हें लर्न करने या इसमें क्या हार्डशिप आएगी, ये सब चीज़ें सॉर्ट आउट करने का टाइम ही नहीं होता। इसीलिए गैरी ने अपना साइड बिज़नेस खोला, जहाँ वो अपने कस्टमर्स को उनके फ्लायर माइल्स को ऑर्गेनाइज करके उन्हें ट्रिप बना करके देता है और हर ट्रिप के लिए वो 250 डॉलर चार्ज करता है। अब आप पूछेंगे कि कोई भी उस काम के 250 डॉलर क्यों देगा, जो वो खुद फ्री में कर सकता है? तो इसका जवाब है कि 250 डॉलर कुछ भी नहीं है। पाँच हज़ार डॉलर के कंपेयर में जो लोगों को बिना फ्लायर माइल्स यूज़ किए किसी ट्रिप के लिए खर्च करने पड़ते हैं और गैरी लोगों को बेस्ट ऑर्गेनाइज ट्रिप बना करके देता है। और अगर ऐसा नहीं होता तो लोग उसे क्यों पे करते? तो यहाँ हम देख सकते हैं कि गैरी ने एक ऐसा बिज़नेस ओपन किया जो उसके पैशन से इनडायरेक्टली रिलेटेड है, एक कंसल्टेंट जो कि असल में उसका पैशन नहीं है तो इस तरीके से उसने अपने फेवरेट काम को लोगों की ज़रूरत से जोड़ा और उसका फेवरेट काम था लोगों को उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताना। इसी के साथ अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कुछ ऐसा कीजिए कि आपकी जॉब आपकी लाइफ के अराउंड रिवॉल्व करे, ना कि आपकी लाइफ आपकी जॉब के। जी हाँ इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए चलिए केस स्टडी करते हैं और इस केस स्टडी का नाम रखते हैं the accidental world wide photographer Kylie Hebb जो कि वाकई में एक एक्सीडेंटल एंटरप्रेन्योर है। उसका एक साइड प्रोजेक्ट है जिसमें कि वो किताबें लिखती है। उसके हस्बैंड सेबा को रिसेंटली अपनी कंपनी के बजट कट की वजह से जॉब छोड़नी पड़ी और उसी दिन जब वो जॉगिंग कर रही थी तो गलती से एक पिकअप ट्रक ने उसे हिट किया। हालाँकि उसकी इंजरीज लाइफ थ्रेटनिंग नहीं थी, लेकिन फिर भी उसे काफ़ी सारी चोटें आई, जिसकी वजह से वो अब लिख नहीं पा रही थी। और इस तरीके से उसका साइड बिज़नेस मंदा पड़ गया। ये पूरा वीक उन दोनों के लिए काफ़ी बुरा गुजरा। तो उन्होंने डिसाइड किया कि एक हनीमून ट्रिप लिया जाए और उन्हें एग्जैक्टली उन्होंने आज तक नहीं लिया था।
जो कि क्या चाहिए तो ओल्ड स्कूल डेमोग्राफिक्स भूल जाइए जो लोगों को उनके हो चुके थे।
जबकि उनकी शादी को ऑलमोस्ट तीन साल एज, सेक्स, इनकम वगैरह के बेस पर क्लासिफाइड करती थी।
तो दोनों ने प्लान बनाया कि हनीमून के लिए यूरोप जाया जाए।
बात तो ये है कि आपको हमेशा किसी स्पेसिफिक टारगेट ग्रुप की ज़रूरत नहीं है।
काइली जो कि वेडिंग फोटोग्राफी में अपना लक ट्राई कर रही थी, क्यों ट्रैवलिंग से पहले अपनी वेबसाइट को अपडेट करके एक डाइवर्स प्रोडक्ट बनाए एक्सेप्ट कर रही है, जैसे ही उसने अपनी वेबसाइट में ये लिखा।
उसने क्यों ना एक ऐसा प्रोडक्ट बनाया जाए जो सिंपली सबको सूट करे, अनाउंस किया कि वो न्यू बुकिंग्स को और अपने ऑप्शन को लिमिट ना रखे। जी हाँ, अब आप पूछेंगे कि कस्टमर्स हमेशा राइट होते हैं, है ना?
उसी टाइम उसे एक रिक्वेस्ट आई, इस बात से काइली का कॉन्फिडेंस बढ़ा और अपनी ट्रिप से वापस आते ही उन दोनों ने डिसाइड किया कि वो अपने फोटोग्राफी करियर को अब फुल टाइम जॉब बनाएँगे और ऐसा वो तब तक करेंगे जब तक कि बुकिंग्स आती रहे।
नहीं, कस्टमर्स हमेशा राइट नहीं होते हैं, कभी कभी वो गलत भी होते हैं। डैन ने अपनी नई वेबसाइट खोली जहाँ डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स थे। उसने अपनी वेबसाइट के लिए एक बड़ा लॉन्च रखा जिसमें उसके दो हज़ार से ज्यादा प्रोडक्ट्स बिके और बहुत सारे कस्टमर्स ने उन्हें गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स के लिए मैसेज किए और शाम होते होते उन्हें कस्टमर का मैसेज आया जिसे रिफंड चाहिए था, जिस पर डैन का जवाब था कि ऑफ कोर्स वो उन्हें रिफंड इश्यू करेगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या है।
और ये उनका लक ही था कि बुकिंग लगातार आती रही और उनका बिजनेस चल पड़ा। उनका ये काम इतना ज्यादा सक्सेसफुल हुआ कि अब वो पर ईयर नाइन्टी थाउजेंड डॉलर का बिजनेस कर रहे थे। तो इस कहानी से हमें क्या सीख मिली? हमने सीखा कि हर चीज एंड में उन तीन लेसन से रिलेट करती है जो हमने प्रीवियसली लर्न किए, कन्वर्जन्स, दूसरा है स्किल और तीसरा है मैजिक फॉर्मूला।
डैन रिफंड का रीजन जानना चाहता था, जिस पर उस कस्टमर ने जवाब दिया कि पहले मुझे कॉल करो फिर मैं तुम्हें एडवांस दूंगा, कि मेरे जैसे कस्टमर को कैसे लूज किया जाता है।
इसी के साथ आगे जानते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड के बारे में जो है कस्टमर।
डैन ने अपने बाकी कस्टमर्स के thank you message check किए और डिसाइड किया कि वो उस कस्टमर को बोलेगा कि सॉरी वो कॉल नहीं कर सकता।
अब ये कस्टमर्स होते कौन हैं?
डैन ने उसे रिफंड इशू कर दिया और डिसाइड किया कि वो अपने कोर वर्क पर फोकस करेगा। बेशक उसे उस कस्टमर की गुड एडवाइस नहीं मिली, लेकिन उसे पता चल चुका था कि अगर कोई एक कस्टमर खुश नहीं है तो उसे रिफंड कर दो, क्योंकि कस्टमर का ओपिनियन हमेशा सही हो ये जरूरी नहीं है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं seven steps to instantly test the market. जी हाँ, सबसे पहले तो आप उन प्रॉब्लम्स को ठीक करने के तरीके ढूंढ लीजिए जो आपके बिजनेस में आएंगे, लेकिन इतना काफी नहीं होगा। इसके लिए आपको बहुत से लोग भी चाहिए जो इस चीज का ध्यान रखेंगे। याद है फर्स्ट लेसन क्या था? जी हाँ, सही कहा आपने, कन्वर्जन्स। दूसरा है कि वो मार्केट इतनी बड़ी तो जरूर होनी चाहिए कि आप वहां पर अपना बिजनेस कर सके। और तीसरा पॉइंट ये है कि ये जरूर शेयर कर ले कि जो भी प्रॉब्लम आप सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं रियल है या नहीं, या फिर लोग जानते भी है या नहीं कि उन्हें सच में वो प्रॉब्लम है।
किसी को ये कन्विंस कराना कि उन्हें कोई प्रॉब्लम है और उसका सोल्यूशन ऑफ़र करना दोनों ही बहुत मुश्किल होता है। खास करके तब जब लोगों को उनकी प्रॉब्लम का पता ही ना हो तो इस बारे में ज़रूर सोचना होगा। आगे चौथा पॉइंट है कि लोग हमेशा या तो किसी तकलीफ़ में बेटर फील करने के लिए या फिर अपनी डिज़ायर पूरी करने के लिए चीज़ें खरीदते हैं। तो इसीलिए आप अपने बिज़नेस को एक ऐसा तरीका बनाएँ जो ज़रूरत के हिसाब से लोगों की मदद कर सके। पांचवा पॉइंट है सोल्यूशन। हमेशा सोल्यूशन के बारे में सोचे और जो भी सोल्यूशन आप निकाले, वो बेस्ट होना चाहिए। छठा पॉइंट है कि लोगों के ओपिनियन ज़रूर सुने, लेकिन ध्यान रहे कि वो आपके पोटेंशियल टारगेट ग्रुप में से हो, वरना जो इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, उसका कोई यूज़ नहीं होगा आपके लिए। और आखिरी और सातवां पॉइंट है, जो प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं, उसके लिए टेस्ट प्रोडक्ट क्रिएट करें। लोगों को ये टेस्ट प्रोडक्ट दे करके उनका फीडबैक मांगे। तो चलिए अब एक स्टोरी सुनते हैं स्टार्टिंग क्विकली के बारे में। जब तक आपके माइंड में पिछले सात स्टेप्स है, तब तक आपको किसी भी प्लान की ज़रूरत नहीं है। तो आइए जानते हैं। जैन और ओमर दोनों फ्रीलांसर थे, जो फ्रीलांस डिज़ाइनिंग करते थे। उन्हें मल्टीपल प्रोजेक्ट्स मिलते थे, जिससे उन्हें अच्छा खासा प्रॉफिट होता था। लेकिन फिर उनका इंटरेस्ट इससे कम होता गया। दोनों हैरान थे कि क्या कोई और भी करियर ऑप्शन उनके लिए हो सकता था। अब ये कोई अच्छा साइन नहीं था। उन्हें इस काम में एक साल से ज़्यादा हो चुका था और इतनी जल्दी बोर हो जाना नॉर्मल बात नहीं थी। तो एक दिन उन्होंने अपनी फेवरेट कंट्री का मैप डिज़ाइन किया। एक ऐसी कंट्री जहाँ वो दोनों हमेशा जाना चाहते थे। उस मैप का डिज़ाइन फिनिश करने के बाद अब वो उसे प्रिंट कराना चाहते थे। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि इसे प्रिंट कराने में उनके 500 डॉलर खर्च होते, क्योंकि प्रिंटिंग ऑफ़िस 500 कॉपीज से कम प्रिंट नहीं करते थे। तो उन्होंने 500 कॉपीज को प्रिंट करवा लिया और अपना मैप ले लिया। लेकिन बाकी के 498 मैप्स का वो क्या करेंगे उन्हें समझ ही नहीं आया। इनमें से कुछ तो उन्होंने दे दिए और फिर 494 मैप्स बचे। अब इन बचे हुए मैप्स को उन्होंने अपनी बनाई हुई एक वन पेज वेबसाइट में डाला और सोने चले गए। नेक्स्ट मॉर्निंग उन्हें अपना पहला कस्टमर मिला और उसके बाद कस्टमर्स आते चले गए। तो इस तरीके से उन्होंने बिना किसी प्लानिंग के एक बिज़नेस को शुरू किया और उतनी जल्दी ही स्टार्ट किया कि जितना जल्दी होना चाहिए। इसी के साथ बिज़नेस शुरू करने से मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है लॉन्चिंग। अपने बिज़नेस को कैसे लॉन्च करें। एक बढ़िया लॉन्च किसी हॉलीवुड मूवी से कम नहीं है। इसके बारे में बहुत पहले से ही चर्चा होने लगती है। इसके मार्केट में आने से एक या दो साल पहले ही लोगों को पता चल जाता है। आप इंटरेस्टिंग ट्रेलर्स देखते जाते हैं और जब मूवी फाइनली आउट होती है तो लाइन में लग जाते हैं इसे देखने के लिए। तो कुछ ऐसा ही होना चाहिए आपका बिज़नेस लॉन्च भी। लॉन्चिंग से पहले पब्लिक के साथ इफेक्टिवली कम्युनिकेट करें, उन्हें अपने प्रोडक्ट के बारे में हिंट दे, इससे आपका प्रोडक्ट उनके माइंड में रहेगा और लॉन्च होते ही हिट हो जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि उधारी का क्या किया जाए? तो यहाँ पर ऑथर बताते हैं कि किसी भी गुड बिज़नेस को शुरू करने से पहले आपको उधार लेना पड़ेगा। लेकिन सच तो ये है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आपकी चॉइस है, आप उधार ले या नहीं।
आपको बहुत से लोग भी मिल जाएँगे जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी सेविंग बचा करके भी रखी और अच्छा बिज़नेस भी चलाया। और हम यहाँ एक पॉपुलर मिसकंसेप्शन के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये बता दें कि अपनी हॉबी को अपना बिज़नेस बनाने में कोई बुराई नहीं है। हालाँकि ये याद रहे कि आपका मेन गोल पैसा कमाना होना चाहिए, ना कि मज़े करना। और इसी के साथ पैसा कमाने के लिए आपको इन थ्री प्रिंसिपल्स पर फोकस करना चाहिए। पहला है base your prices on benefits not cost जी हाँ जब आप प्रोडक्ट्स के लिए प्राइजेस को सेट करते हैं तो ये ध्यान रहे कि ये लोगों को मिलने वाले एक्चुअल बेनिफिट पर बेस्ड हो, ना कि इसकी कॉस्ट पर और ना ही उस प्रोडक्ट को बनने में लगने वाले टाइम पर। बस बेनिफिट्स का ध्यान आपको यहाँ पर रखना होगा। दूसरा है offer a limited range of prices आप अपने कस्टमर्स को हमेशा ऑप्शन दें कि वो डिफरेंट प्राइस रेंज में से चूज़ कर सके, लेकिन ये भी ध्यान रखें कि ऑप्शन लिमिटेड हो। अब एप्पल को ही देख लीजिए। जब भी उनका कोई नया प्रोडक्ट निकलता है तो उसमें कुछ ऑप्शन होते हैं, जैसे एंट्री लेवल, इंटरमीडिएट लेवल और परफेक्ट लेवल। लेकिन इन तीनों लेवल के प्रोडक्ट्स के प्राइस में मामूली डिफरेंस होता है, जिससे लोग ज़्यादातर लास्ट लेवल वाला परफेक्ट प्रोडक्ट ही खरीदते हैं। क्योंकि इसमें कोई तुक नहीं बनता कि आप थाउज़ेंड डॉलर खर्च करके भी एंट्री लेवल की कोई चीज़ ले रहे हैं, जबकि थ्री हंड्रेड डॉलर ज़्यादा खर्च करने में आपको इसका परफेक्ट वर्जन मिल रहा हो। आगे थर्ड है get paid more than once मतलब ये कि आपका पे बैक एक ही बार क्यों आए? आप चाहे तो पर मंथ एक से ज़्यादा बार पे बैक पा सकते हैं। बस कंटिन्यू बने रहे। जैसे अब नेटफ्लिक्स को ही ले लीजिए, आप उनके स्ट्रीमिंग सर्विस देखने के लिए मंथली पे करते हैं। उनका पे डे हमेशा होता है, हर रोज, हर महीने और हर साल। इसी के साथ आगे एक और इंपॉर्टेंट टर्म है फ्रेंचाइजिंग वर्सेस पार्टनरशिप बहुत सुना होगा। तो मैं आपको फ्रेंचाइजिंग के बारे में बताती हूँ। सिंपली कहे तो एक बड़ी कंपनी एक बड़े से अमाउंट के बदले आपको अपना नाम बेचती है। फिर सारा कंट्रोल उनके हाथ में रहता है। आप कहाँ पर स्टोर खोलेंगे, किसको हायर करेंगे, और यहाँ तक कि वो आपको ये भी बताएँगे कि आपको खुद के बिज़नेस में आपको क्या पहन करके काम पर आना है। ये उस कंपनी की तो सक्सेस मानी जाएगी जिसकी फ्रेंचाइजी आपने ली है। लेकिन क्या ये आपकी भी उतनी ही सक्सेस है? आप यहाँ सक्सेसफुल नहीं है। भाई, आपने तो सिंपली अपने लिए एक रेडीमेड जॉब खरीद ली है। तो फिर एक यूजलेस फ्रेंचाइजी से अच्छा है कि कोई पार्टनरशिप की जाए। लेकिन हाँ आपको यहाँ पर यह भी ध्यान रखना होगा कि आपका पार्टनर सोच समझ करके चूज़ करे। ये श्योर कर ले कि आपको इस पार्टनरशिप से क्या एक्सपेक्टेशन है, वरना इसके एडवांटेज कम, डिसएडवांटेज ज़्यादा होंगे। As a rule of thumb किसी भी पार्टनरशिप को one plus one plus three का रूल फॉलो करना चाहिए। मतलब ये कि दोनों पार्टनर जितना अकेले खुद प्रॉफिट कमाते हैं, साथ मिलकर के उनको एटलीस्ट थर्टी थ्री परसेंट ज़्यादा तो कमाना ही चाहिए। और इसी के साथ अब आगे जानते हैं एडवाइस। तो आपको कहना होगा नो thanks. मतलब ये कि अनवांटेड एडवाइस और अननीडेड परमिशन का ध्यान रखिए।
जब हमारे ऑथर ने खुद का बिज़नेस शुरू किया तो कई सारे लोगों ने उन्हें एडवाइस दी कि ये करो, वो मत करो, वगैरह वगैरह। ऑथर ने सबकी बात सुनी, अप्रिशिएट भी किया, मगर किया वही जो उन्हें सही लगा। तो असल बात तो ये है कि जिन लोगों को आपके काम के बारे में उतनी नॉलेज नहीं है, उन्हें इस बारे में कोई भी एडवाइस नहीं देनी चाहिए। लेकिन आप अपना बिज़नेस चलाइए, उन लोगों के जैसे मत बनिए जो लिटरल सेंस में तो बिज़नेस के मालिक है, लेकिन एक्चुअली में लोगों की बात सुनकर के अपने बिज़नेस के डिसीज़न लेते हैं।